अस्सलाम वालेकुम dear viewers, welcome to our channel Kashmiri home cook. आज की हमारी रेसिपी है Mutton Yakhni. यखनी कश्मीरी डिशेज़ में से एक स्पेशल डिश है जो हर घर में बनाई जाती है। यखनी के बगैर ईद या स्पेशल ओकेजन्स इनकम्प्लीट होते हैं। यखनी थ्री स्टेप्स में बनती है। First cooking the meat, second preparing the yogurt gravy and the third is mixing them together. It's very easy and simple to cook. इस वीडियो को आप आखिर तक देखिए क्योंकि मैं आपको एक ऐसी टिप दूंगी जिससे दूध कभी भी नहीं फटेगा। तो चलिए देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। यखनी बनाने के लिए हमने लिया है वन के जी लैम्ब मीट। आप रेड मीट भी ले सकते हो, हड्डी वाला गोश्त ही लें, बोनलेस मीट या फुल फैट मीट ना लें। डेढ़ के जी कर्ड यानी कि जामुन दूध, मस्टर्ड ऑयल लिया है हमने, आप घी भी ले सकते हो, या आपकी अपनी चॉइस है कि कितना लेना है। वन एग, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, दो दालचीनी के टुकड़े, थ्री क्लोव्स यानी कि लौंग, दो बड़ी इलायचियाँ, पाँच से छः छोटी इलायचियाँ, आधी चम्मच साबुत जीरा, आधी चम्मच सौंफ का पाउडर यानी बदन का powder, three to four pinches of dry पुदीना, दो चम्मच नमक। अब हम मटन को वॉश करेंगे। उसके लिए हम एक बर्तन में गर्म पानी लेंगे, उसमें हम एक चम्मच नमक डालेंगे। अब हम इसमें मटन डालेंगे और इसको हम अच्छे से साफ़ करेंगे। हमने मटन को पहले भी वॉश कर लिया था, लेकिन ऐसे गर्म पानी में डालने से इसके अंदर की सारी इम्प्योरिटीज़ निकल जाएंगी। आप देख सकते हैं कि कितना ब्लड निकल रहा है अंदर से। मटन को ऐसे ही साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद हम ये पानी फेंक देंगे और इस मटन को फिर से ठंडे पानी से साफ़ करेंगे। अब हमारा मटन अच्छे से साफ़ हो गया है। इसके बाद हम इस मटन को फ्राई करेंगे। उसके लिए हम एक प्रेशर कुकर लेंगे जिसमें हम मस्टर्ड ऑयल डालेंगे और इस तेल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे तब तक जब तक ना तेल में से धुआं निकले, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल को स्मोक निकलने तक गर्म करना बहुत ही ज़रूरी है, वरना तेल में से स्मेल आएगी। अब हमारा तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें मटन डालेंगे और इसको फाइव टू सिक्स मिनट्स तक फ्राई करेंगे, क्योंकि फ्राई करने से मटन की स्मेल चली जाती है। अब हम इसमें लहसुन डालेंगे और साबुत मसाले और इनको भी फ्राई करेंगे मटन के साथ। अब हम इसमें नमक डालेंगे एक चम्मच। नमक डालने से मटन के अंदर का पानी निकल जाता है और आप देख सकते हैं कि मटन ने पानी छोड़ दिया है।
अब हम इसको तब तक फ्राई करेंगे जब तक ना पानी ड्राई हो जाए। सिक्स मिनट्स में ड्राई हो गया। अब हम इसमें दो गिलास पानी डालेंगे और प्रेशर कुकर को लिड से कवर करेंगे। अगर लैम्ब मीट है तो फाइव टू सिक्स विसल्स और रेड मीट है तो टेन टू फिफ्टीन विसल्स आने तक गैस पे ही रखना है। बीच में खोलकर आप देख भी सकते हो कि मटन सॉफ्ट हुआ है कि नहीं। यूट्यूब चैनल्स पे आप देखोगे कि वो मीट को प्रेशर कुकर में नहीं पकाते हैं। आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा, क्योंकि प्रेशर कुकर में पकाने का मकसद सिर्फ यही है कि मीट जल्दी से सॉफ्ट हो जाए और गैस भी बच जाए। हम घरों में मीट प्रेशर कुकर में ही पकाते हैं। सिक्स विसल्स हो गई है। अब हम प्रेशर कुकर की लिड को खोलेंगे और देखेंगे मटन सॉफ्ट हुआ है कि नहीं। मटन बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है, हमें ऐसा ही मटन चाहिए था। इसके बाद हम यखनी बनाएंगे। उसके लिए हम बर्तन में तेल डालेंगे। तेल या घी आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। हमने तेल के तीन बड़े चम्मच डाले हैं और इसको हमें गर्म करना है तब तक जब तक ना तेल में से धुआं निकले। तेल गर्म हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और तेल को ठंडा करेंगे, क्योंकि अगर हम गर्म तेल में कर्ड डालेंगे तो दही फट जाएगा। तेल रूम टेम्परेचर पे आ गया है। अब हम इसमें कर्ड या जामुन दूध डालेंगे और गैस की फ्लेम को फिर से जलाएंगे, लेकिन गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है। अब हम इसमें नमक डालेंगे आधा चम्मच और सौंफ का पाउडर आधा चम्मच डालेंगे। अब हम इसमें एग वाइट डालेंगे। अगर आप येलो पोर्शन डालोगे तो कर्ड में झाग बन जाएगा। दही को हमें कंटिन्यूअसली चलाते रहना है, स्टर करते रहना है लो फ्लेम पे। एग वाइट डालने से दूध फटता नहीं है। दही या जामुन दूध फ्रेश ही होना चाहिए। अगर कर्ड खट्टा होगा तो फटने का खतरा है। कर्ड पैकेट वाला न डालें क्योंकि उसमें प्रिजर्वेटिव्स होते हैं जिनकी वजह से दूध फट जाता है। इसको हमें कंटिन्यूअसली स्टर करते रहना है जब तक ना दही में उबाल आ जाए। साइड में हमें दही को जमने नहीं देना है, उससे भी दूध फट जाता है। आप देख सकते हैं कि कैसे हमें इसको चलाते रहना है कंटिन्यूअसली लो फ्लेम पे जब तक ना दही में उबाल आ जाए। दही में उबाल आ गया है। इसके बाद दो मिनट दही को उबलने देना है। अब हम इसमें डालेंगे ड्राई पुदीना फोर टू फाइव इंच। पुदीना यखनी की जान होती है, ये डालने से यखनी का मज़ा निखर के आता है। आप देखिए कितना अच्छा कलर निखर के आया है, एकदम परफेक्ट कलर। अब हम इसमें मटन और इसकी ग्रेवी डालेंगे और अगर मटन स्टॉक या मटन ग्रेवी ज़्यादा है तो इसको बचा के साग या पुलाव में डाल सकते हैं। अब हम यखनी को रिड्यूस होने के लिए छोड़ देंगे तब तक जब तक ना यखनी थिक हो जाए। गैस की फ्लेम को हमें हाई रखना है। बीच बीच में हमें इसे स्टर करते रहना है।
आप देख सकते हैं कि यखनी तैयार हो गई है, थिक हो गई है। ठंडे होने के बाद ये और थिक हो जाती है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसे सर्विंग बाउल में डालेंगे। गरम यखनी और गरम चावल को खाने में बहुत ही मज़ा आता है। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। और आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इंशाल्लाह फिर से मिलते हैं हमारी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।